Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे <clears throat> class seventh chapter number eight triangle and its property. Worksheet two के हम चार क्वेश्चन कर चुके हैं, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। इसमें देखिए हमारे पास क्या दिया हुआ है, इन फिगर 8.5। ये फिगर आपकी क्वेश्चन में ही दी हुई है, मैंने उसमें से एज इट इज़ बनाई है। इन फिगर 8.5, इस ये 8.5 दी हुई है आपकी बुक में। Triangle A B C is isosceles with A B is equal to A C. ये जो आपको ऊपर Triangle दिख रही है ए बी सी, ठीक है, बाहर जो एक्सटेंड करके बनाया उसको ना देखें, सिर्फ जो ये Triangle बनी हुई है ए बी सी, इसमें से ए बी और ए सी आपकी बराबर है। ये जो ए बी साइड है और ये जो ए सी साइड है वो आपस में कैसी हैं, इक्वल है, तभी मैंने ये कट का निशान लगाया है। Find the value of X and Y, X and Y, ये जो एक्स और वाई यहाँ दिया हुआ है आपको इसकी वैल्यू बतानी है। अब हम सबसे पहले करेंगे in triangle A B C. सिर्फ मैं ये जो Triangle है ए बी सी इसकी बात कर रही हूँ, बाहर वाले की बात नहीं कर रही हूँ। In triangle A B C, सिर्फ Triangle ए बी सी में बात करेंगे। हमें दिया हुआ है ए बी साइड और ए सी साइड कैसी हैं, equal. A B is equal to A C दिया हुआ है। अब मुझे पता है अगर किसी Triangle में इसकी दो साइडें इक्वल हैं तो उनके अपोजिट जो एंगल होंगे वो भी कैसे होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है, वो भी कैसे होंगे, इक्वल। तो अब आप देखो ये साइड है आपकी ए बी, ठीक है, ये वाली साइड है आपकी ए बी, तो इसके अपोजिट एंगल कौन सा बनेगा, ये वाला बनेगा यहाँ पर, ये, ठीक है, ये वाला एंगल बनेगा। क्लियर है। <clears throat> आप इसका नेम क्या, अब मैं थोड़ा सा आपको बता रही हूँ क्योंकि हमने एक्सटेंड करके बाहर भी एंगल बना रखा है, ठीक है। तो यहाँ से इसको लिखेंगे, यहाँ पर जो मैंने पेन से बनाया इस एंगल का नेम क्या आएगा, आप इसको सिंपल सी मत लिखो क्योंकि देखो सी का सी तो आप इस एंगल को भी कह सकते हो, सी आप इस एंगल को भी कह सकते हो, सिर्फ आपको ये बताना मतलब ये जो इस साइड से और इस साइड से मिलके बना, तो आप इसको लिखोगे A C B, angle A C B is equal to, अब ए सी साइड ये है, इसके अपोजिट एंगल कौन सा बनेगा यहाँ पर, ये आप पेंसिल से करना, मैंने पेन से यहाँ ऐसे लगा दिया, आप सारा ये फिगर के ऊपर जो भी कुछ करेंगे आप उसको पेंसिल से करना। इस वाले एंगल को आप क्या लिख सकते हो, A B C, angle A B C, clear है, ठीक है। और इसका रीज़न क्या आएगा, angles opposite to equal sides of a triangle, यहाँ लिखो angles opposite to equal sides of a triangle are equal, clear है। अब आप यहाँ से देखो आपको पता चल गया कि Triangle के दो एंगल इक्वल हैं। अब मैं क्या करती हूँ, सिर्फ ये जो Triangle मुझे ऊपर दिख रही है इसमें अगर मैं एंगल सम प्रॉपर्टी लगाऊँ तो क्या आएगा, ऊपर से ये, ये वाला एंगल इसको मैं लिख सकती हूँ ए, एंगल ए प्लस इस वाले एंगल को हम क्या लिख सकते हैं, A B C, angle A B C plus angle, इस वाले एंगल को क्या नेम दे सकते हैं, ए सी बी। तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री, और रीज़न क्या आएगा, बाय एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा बाय एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। Triangle के तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री। एंगल ए मुझे दिया हुआ है 30 डिग्री प्लस, ठीक है, ये हमें 30 डिग्री दिया हुआ है। अब ये दोनों एंगल आपस में इक्वल है। देखो जितना एंगल आपका ए, इसको ए बी सी को मैं फिलहाल ऐसे ही रख रही हूँ, ए बी सी प्लस, मुझे पता है ए बी सी एंगल और ए सी बी एंगल ये आपस में कैसे हैं, इक्वल है। मतलब इस ए सी बी की जगह यहाँ पर मैं लिख सकती हूँ एंगल ए बी सी, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो ये तो सेम है, angle A B C angle A B C, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा two angle A B C is equal to one eighty. ये वही क्वेश्चन चल रहा है जैसे हम पहले करते आ रहे हैं, बस यहाँ पर हम इसको तीन पॉइंट्स के फॉर्मेशन में लिख रहे हैं। अदरवाइज अगर आप इसको सिंपल बी और सी लिखते हैं तो ये वैसे का वैसा ही क्वेश्चन है। प्लस के थर्टी हैं, इधर जाके माइनस के थर्टी होंगे, तो यहाँ से आएगा two angle A B C is equal to one eighty में से थर्टी माइनस होगा वन फिफ्टी डिग्री आएगा। टू मल्टीप्लिकेशन में है तो यहाँ से ए बी सी कितना आ जाएगा वन फिफ्टी, टू डिवाइड में जाएगा तो ये सेवेंटी फाइव से कैंसिल होगा, तो यहाँ से आया angle A B C seventy five degree, मतलब ये ए बी सी, ये इसकी वैल्यू आपकी आ रही है सेवेंटी फाइव डिग्री, और ये और ये भी आपस में इक्वल है, हमें पता है ना। देखो यहाँ से ए सी बी और ए बी सी इक्वल है, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी इक्वल है, तो ये सेवेंटी फाइव है तो ये भी कितना आ जाएगा सेवेंटी फाइव। यहाँ से लिख दो आप ए बी सी के बराबर ही है angle A C B seventy five degree. इसमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं है, जितने क्वेश्चन अभी तक हम पहले करके आए ना सेम वही चल रहा है, उसके अलावा अभी तक हमने कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया है। क्लियर है। अब आप इसमें नेक्स्ट देखो, ये फिगर में देखो, यहाँ पर आपको एक सीधी सड़क ऐसे नजर आए। देखो आप ए से चले, आप ए से चलते गए, आप बी पॉइंट पर पहुँचे और आगे तक चले गए, ठीक है। अब आप देखो इस पॉइंट बी पर आपके दो एंगल बन रहे हैं, एक तो यहाँ पर बन रहा है और एक यहाँ पर बन रहा है, ठीक है। ये वाला एंगल और एक ये वाला एंगल, और इकट्ठे बन रहे हैं। अगर आपके इस तरीके से दो इकट्ठे एंगल जुड़े हुए एंगल बनते हैं, हम उनको क्या बोलते हैं, लीनियर पेयर। तो आप यहाँ से इस वाले एंगल का और इस वाले एंगल का सम बताओगे वो कितना होगा, वन एटी डिग्री। ऊपर वाले एंगल को हम क्या लिखेंगे, A B C, angle A B C plus, ये वाला तो ए बी सी हो गया, और ये इसकी वैल्यू कितनी है, एक्स डिग्री, एक्स डिग्री, दोनों का सम करते हैं तो वो कितना आता है, वन एटी डिग्री। और रीज़न आप क्या लिखोगे, लीनियर पेयर, ठीक है। एंगल ए बी सी की वैल्यू अभी अभी हमने देखी, यहाँ से ये कितनी है, seventy five degree plus X degree is equal to one eighty degree. X की जगह यही रखेंगे, प्लस सेवेंटी फाइव इधर जाके हो जाएगा माइनस के सेवेंटी फाइव डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक्स, एक्स डिग्री ये किसके इक्वल आ रहा है हमारे पास, वन एट्टी में से सेवेंटी फाइव माइनस करेंगे तो ये आएगा वन हंड्रेड फाइव डिग्री। एक्स की वैल्यू तो हमने निकाल दिया वन हंड्रेड फाइव डिग्री, मुझे एक्स और वाई दोनों की ही वैल्यू बतानी है, तो जैसे एक्स की निकली है सेम ऐसे वही आंसर भी वही आएगा, ठीक है। यहाँ से इस वाले एंगल और इस वाले एंगल का सम भी होगा वन एटी डिग्री, रीज़न वही आएगा लीनियर पेयर। तो इसको मैं लिख सकती हूँ ए सी बी, Angle A C B plus नीचे यहाँ पर वाई डिग्री है, इन दोनों का सम करते हैं तो वो कितना आता है वन एटी डिग्री, और रीज़न क्या आ जाएगा linear pair. A C B की वैल्यू सेवेंटी फाइव है plus Y degree is equal to one eighty degree. Y degree यहाँ पर ऐसे ही रहेगा वन एटी डिग्री, सेवेंटी फाइव इधर जाके माइनस के हो जाएंगे, ठीक है। वन एटी में से सेवेंटी फाइव माइनस आएगा तो ये आ जाएगा वन हंड्रेड फाइव डिग्री। यही दोनों आपके आंसर हैं, आंसर आ जाएंगे one hundred five degree, one hundred five degree. तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया। नेक्स्ट हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये थोड़े से लंबे क्वेश्चन हैं, पहले जो चार क्वेश्चन थे वो तो छोटे छोटे से ही थे, जल्दी हो जाते थे, इनमें थोड़ा सा स्टेप आपका एक्स्ट्रा है। यहाँ पर देखो इन फिगर एट पॉइंट सिक्स, ये वाली आपकी एट पॉइंट सिक्स फिगर आपकी बुक में दी हुई है। Find angle A C B, A C B मतलब यहाँ जहाँ डबल आर्क लगी हुई है, एक तो आपको ये वाला एंगल बताना है, एंड एंगल ए, ये ए की वैल्यू भी बतानी है, and write which side of triangle A B C are equal, और आपको बताना है कि Triangle ए बी सी में उसकी कौन सी दो साइड्स हैं जो आपकी हैं इक्वल हैं, ठीक है। अब आप यहाँ से पहले तो फिगर को देखो, ये एट्टी डिग्री दिया हुआ है। अब आप यहाँ देखो ये दोनों एंगल का सम अगर आप करोगे तो ये कितना आएगा, आपको देखते ही पता चल गया होगा। एक पॉइंट पर एक सीधी लाइन यहाँ पर है, रे बोल लो आप इसको, इन दोनों का सम आपका कितना होगा वन एटी, क्योंकि एक ही पॉइंट पर दो एंगल बने हुए हैं और इनका सम, और जो बीच वाली साइड है ये आपकी एडजेसेंट है, ठीक है, बीच में एक कॉमन साइड है आपकी, ठीक है। तो अब इन दोनों एंगल का सम कितना होता है वन एटी डिग्री। तो आप यहाँ से लिखोगे ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल, इन दोनों का सम कितना आ जाएगा आपका वन एटी डिग्री। क्लियर है, ठीक है। तो अब आप यहाँ से लिखो, यहाँ से हम देखेंगे <clears throat> इस वाले एंगल को नेम क्या देंगे हम, यहाँ पर आप एक पॉइंट और ले लो डी, ठीक है। यहाँ पर देखो सी पॉइंट पर जो ये डबल आर्क वाला एंगल है इसको आप क्या बोलोगे A C B, angle A C B plus ये जो इधर राइट साइड एंगल बना इसको आप क्या बोलोगे A C D, angle A C D is equal to one eighty degree, और यहाँ पर रीज़न आएगा लीनियर पेयर। क्लियर है। अब ए सी बी, इधर लेफ्ट वाले की तो वैल्यू मुझे नहीं पता, इसको तो मैं लिख रही हूँ ए सी बी, यहाँ पर ए, ए सी, सॉरी यहाँ पर डी पॉइंट आएगा, ए सी डी, ये जो एक्सटीरियर एंगल है इसकी वैल्यू कितनी है one thirty degree is equal to one eighty degree. A C B ऐसे ही रहेगा वन एट्टी डिग्री, वन थर्टी इधर प्लस के इधर जाके माइनस के हो जाएंगे वन थर्टी, तो जो आपका ए सी बी है उसकी वैल्यू कितनी आएगी वन एटी में से थर्टी माइनस होगा तो ये आएगी फिफ्टी डिग्री। मतलब ये जो आपका इधर वाला एंगल है इसकी वैल्यू कितनी आ गई है फिफ्टी डिग्री। क्लियर है।
यहाँ पर आपका ए सी बी की वैल्यू आ जाती है आपकी फिफ्टी डिग्री। अब आपको बताना है कि ये जो एंगल ए है इसकी वैल्यू कितनी है, ठीक है। अब आप देखो आपको Triangle के अंदर जो एंगल है उनमें से दो की तो वैल्यू पता, तो तीसरे को भी निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ से लिखेंगे angle in triangle A B C. Triangle A B C की बात हो रही है, angle A plus B plus C, angle A plus angle B, angle A plus angle B और एंगल सी, मतलब ये इसको आप क्या नेम लिखोगे? देखो अगर आप सिंपल सी बोलते हो तो इसको भी बोल सकते हैं, इसको भी बोल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, मैं यहाँ से इसका पूरा नेम लिख देती हूँ A C B, angle A C B. इन सब का सम करते हैं तो वन एटी डिग्री आता है और रीज़न क्या आएगा, यहाँ से आ जाएगा angle sum property, angle sum property. A की वैल्यू मुझे नहीं पता कितनी है, बी की वैल्यू है एट्टी डिग्री, ए सी बी की वैल्यू है आपकी fifty degree is equal to one eighty degree. Angle A as it is, eighty में फिफ्टी ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा one thirty degree is equal to one eighty degree. Angle A की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन एटी डिग्री, वन थर्टी इधर आके माइनस हो जाएगा, एंगल ए की वैल्यू आएगी वन एटी में से थर्टी माइनस होगा तो फिफ्टी डिग्री। यहाँ से ये भी इसकी वैल्यू भी आपकी आ जाती है फिफ्टी डिग्री। अब आप देखो आपको बताना है कि कौन सी दो साइडें इस Triangle की आपकी इक्वल है। अब आप देखो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपके दोनों कैसे आ रहे हैं, इक्वल आ रहे हैं, मतलब in triangle A B C, A B C ये वाला एंगल आपका ए है, एंगल ए, ठीक है, और ये वाला एंगल आपका सी है। एंगल ए और सी आपके कैसे हैं, बराबर हैं, ठीक है। एंगल ए और सी आपके कैसे हैं, बराबर। इसकी भी वैल्यू फिफ्टी डिग्री है और इसकी वैल्यू भी फिफ्टी डिग्री है। अब हमें पता है अगर किसी Triangle में उसके दो एंगल इक्वल हैं तो उनके अपोजिट जो साइडें बनेंगी वो भी आपकी कैसी होंगी, इक्वल होंगी, ठीक है। अगर किसी Triangle में दो एंगल इक्वल हैं तो उनके अपोजिट जो साइडें बनेंगी वो भी आपकी कैसे आएंगी, इक्वल। इस एंगल के अपोजिट ये वाली साइड बनती है, ठीक है, और ये फिफ्टी है और ये फिफ्टी है, इसके अपोजिट कौन सी साइड बनती है, ये वाली, ठीक है। तो आप यहाँ से आए यहाँ पर, ये इस साइड का नेम आप लिखोगे बी सी, ठीक है, और सी के अपोजिट ये वाली साइड बनी है, इसको आप लिखोगे ए बी, ठीक है। तो आपकी ए बी और बी सी साइड दोनों आपकी कैसी आ जाएंगी, इक्वल, ठीक है, बी सी और ए बी। आपकी बुक में यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है, इसको बी ए लिख रखा है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप ए बी लिख लो या बी ए लिख लो, एक ही बात है, ठीक है। तो बी सी और ए बी साइड आपकी कैसी आ जाएंगी, इक्वल, ठीक है। आपका आंसर आएगा एंगल ए सी बी आपसे पूछा गया था, वो आपका आया था फिफ्टी डिग्री। एंगल ए आपसे पूछा गया था, वो भी आपका आया है फिफ्टी डिग्री, और आपका यहाँ से ये जो बी सी और ए बी आपसे पूछा गया था कि कौन सी साइड्स इक्वल हैं, तो ये दोनों साइड कैसी हैं, इक्वल। आप इसको बी ए बी लिख दोगे तो भी एक ही बात है। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स करवाया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.